आदाब पलपल नियूस के नियूस रूम में आप सबी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नदीम अख्रब खबर की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपीर अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको लगतार मिलती रहे और अगर यह वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पर हमारे पेज को लाइक करना ना भूलीगा बढ़ते हैं खबर की तरह सदन में पहला सत्र 2019 का चल रहा है और उस दोरान नफरत बराचेरा भारती जन्ता पार्टी का हम लोगों ने खुल करके देखा क्योंकि जिस तरह शपत ग्रहन के दोरान मुस्लिम सांसदों को चिरहाने के लिए जैशिरिराम और वंदे मातरम के नारे लगाए गए तो उसके जवाब में नारत तक्वीर अल्ला हुआपपर का नारा मुस्लिम सांसदों ने भी दिया पर विवाद में आ गए मुस्लिम सांसर और बीजेपी सांसदों की चर्चा करना हमारा मीडिया भूल गया तो वही संबल से शफिकुर रह्मान बर्ग बयान देते हैं कि वंदे मातरम नहीं कहुँआ उसके बाद मीडिया का एक ऐसा चहरा हम लोगों के सामने आ जाता है जिसकी हर कोई अलुचना कर रहा है पर अगर बात नहीं हो रही तो बीजेपी सांसदों के भाशनों की बात नहीं हो रही अब इसमें साफतार पर केंद्रिया मंतरी प्रताप सारंगी भी कूच चुके है और उन्हों ने भंदे मातरम को लेकर के मुस्लिम समधाय को टार्गेट किया है यह अहले जान लेते हैं कि आदम खान नहीं क्या कुछ कहा है मैं यह समझता हूँ अगर हम इस माहौल को बदलना सके तो शायद लोग तंतर का सपना हमारा रास्ते में ही दम तोड़ देगा मन्जल पे न पहुँचे उसे रस्ता नहीं कहते और दो चार कदम चलने को चलना नहीं कहते मैं महामहिम राश्पती महौदे के अभी बाश्राओं की मुखालिफत में नहीं खड़ा हुआ हूँ लेकिन मुझे इस बात का अफसूस जरूर है कि जो बुनियादी बातें और बुनियादी सवालों के जवाब होना चाहिए थे शायद वो जवाब नहीं है हमारे सिस्टम की ये मजबूरी भी है कि राश्पती महौदे को अपने दिल और अपने दिमाग से कुछ कहना नहीं होता है सिर्फ पढ़ना होता है लेकिन चमन के निगवानों को यकिनन निगवानी मुबारक हो लेकिन ये ख्याल रहे यहाँ जिम्मेदार नहीं है इस वक्सदन में लेकिन हो सकता है मेरी आवाज या मेरी बात वहां तक पहुँचे कि सिर्फ चमन में फूलों की हिवाज़त नहीं होती बलके वो काटे जो फूलों की हिवाज़त करते है अगर उन काटों की हिवाज़त नहीं हुई वो यकीनन बहुत तकलीफ दे है मेरे जैसा बेखती जो एक यूनिरस्टी का फाउंडर है एक ऐसा मेडिकल कॉलिज बनाया है आप देखेंगे तो राश्पती भववन शायद अच्छा न लगे जहां बच्चे पढ़ेंगे जहां परधान मंत्री जी बैठे हैं उस जैसा हो तकरीबन पाँच सो एकड़ जमीन पर एशिया का लगबख सबसे खुबसूरत विशिज जाले है और ये मैंने इस तरहां बनाया है मानेवर हाथ और दामन पहला कर मेरे बच्चों के 4 CBSC वोड के स्कूल चलते हैं 3,60 रुपे की फीस लेता हूं जिनके माबाप नहीं है उन्हें मुफ्ट पढ़ाता हूं उन्हें ड्रेस मुफ्ट देता हूं उन्हें किताबें मुख्ट देता हूं माबाप में से एक नहीं है तो 50% कंसेशन है सड़क पर पत्थर तोड़ने वाला रिक्षा चलाने वाला मजदूरी करने वाले का बच्चा और बच्ची पढ़ता है तो मातर 20 रुपएा दिये जाते हैं लेकिन इसी आजादी में मेरे जैसे वेक्टी के साथ जो वरता हुआ उसने आजादी की सांसों को बहुत कम कर दिया इसलिए मैं कहना चाहता हूँ आपसे के बार बार 1947 का जिक्र हुआ है यहां आजादी के 70 सालों का जिक्र हुआ है हमारा बहुत विवाद है कांगरेस से बहुत नाराज़गी है मुरदबाद से लेकर आयोध्या तक बहुत से सवालाथ है जिसका जवाब नहीं है उनके पास लेकिन यह नहीं कहा जा सकता कि सिर्फ विकास का काम इनहीं पांच बरसों में हुआ है विकास बहुतों नहीं किया है जब देश आज़ाद हुआ था तो हमारे पास रखड़ी के पहियों की गाड़ यहां थी हमारे पास इतने भी हत्यार नहीं थे कि 47 के बटवारे में जो खुरेजी हो रही थी उसे हम रोक सकते हो बहुत आसान है किसी पर कटाक्श कर देना लेकिन सचाई की आँखों से भी देखना पड़ेगा माने वर और मैं यह कहना चाहता हूँ सदन के उन तमाम साथियों सरुतर प्देश के जो जीत कराए है वो मुझे विख्तिगत तोर पर वाकिफ है और मैं इस सदन में कहना चाहता हूँ के मेरे पूरे राजने सिक जीवन में अगर सुई के नोक के बराबर भी कहीं बेइमानी, रिश्वत और कोई भरिश्चाचार या विख्तिगत रूप से किसी के साथ तो ज्याद्टी की हुई सरकारी कलम के साथ हो तो मैं अभी इसी सदन को छोड़ने के लिए एलान करता हूँ मैंने सुना नहीं वरना मैं आपका जवाब दूँगा मैं मैंने माने वर बहुत साथ सुतरी जिन्दगी गुजारी है वरना इसना लंबा राजनेटिक सफ़ाप तैकरने के बाद मैं देश की सबसे बड़ी अदालत में खड़ा हुआ नहीं होता मैं उठने वाली आवाजों से भी कहना चाहता हूँ कि सेंटाली से बठवारे के वक हमें हख था पाकिस्तान जाने का आपको नहीं था हमें हख था लेकिन हमारे अज़्दाद ने ये तैकिया कि ये वतन हमारा है हमारे अज़्दाद के कबरे हैं यहां हमारे बुज़गों के मजाराथ हैं यहां जामा मस्धित है दिल्ली की ताज महल है किले हैं हमारे बुज़गों की यादे हैं और यही आज धरोहर हमारे भारत की वही लोकतदार हो गए उन्हीं का नाम लेकर सड़कों पर मारा जाने लगा हम अपनी मर्जी से रुके थे हमें किसी ने जबरदस्ती नहीं रोका था जो अपनी मर्जी से रुके उनके लिए आज ही सदन में ये कहा गया कि जो वंदे मातरम नहीं कहेगा उसे भारत में रहने का अधिकार नहीं होगा बहस वंदे मातरम की नहीं है मैं मेरी बात तो सुनने आप मेरी बात सुनने हो सकता है आपके शर्मिंदगी हो बात वंदे मातरम की नहीं है मानने वार अगर गानून की बात करूँ तो सुप्रेम कोर्ट कहता है कि वंदे मातरम के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता सबसे बड़ी अदालत वो भी है लेकिन अगर आपनी इतिहास पड़ा हो रेश्मी रुमाल तहरीक हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए कितने अलुमाने फासी के तख्ते चूमे थे कितने लोग मारे गए थे देश में नजाने कितनी मट्टी की पहाड़ियां वो हैं जिन में हमारी लाशे आज भी सर गई होंगे लेकिन उनमें दफ्र में रिश्वी रुमाल तहरीक में अगर आप रिश्वी रुमाल की तस्वीर देखेंगे तो उस पर भारत मा की तस्वीर छपी होई मिलेगी आपको ये रिश्टिक कब थे ये 1942 में जब हिंदू और मुसल्मान ने एक बरतन में खाना खाया था तब अंग्रेस को लगा था कि वह अब हिंदूस्तान में राज नहीं कर सके बा और 1942 से ही उसने अपना बिस्तर बांधना शुरू कर दिया था और 1947 में हिंदूस्तान आसाथ हो गया था हम आज जी एक ही महले में रहते हैं एक घर में बैटते हैं हमें किसी को एक दूसरे से डर नहीं लगता लेकिन जब हम चुनी हुई संस्थाओं में आते हैं जब वोर्ट जैसी चीज हमारा मुकदर बनने वाली होती है तब इंसानियत के सारे रिष्टे हमारे तूट जाते हैं इससे देश बहुत कमजूर हो रहा है इससे हम बहुत कुछ खो रहे है आप मुझे मजबूर तो नहीं करेंगे मैं आपसे कब कह रहा हूँ कल्मा पढ़िए आप मैंने आपसे कब कहा मैंने आपसे कब कहा कि कुरान की आयशे पढ़ी जाएं यहां यह लोग तनसिका मंदिर है यह सम्विधान का मंदिर है जो चाहे कहे अगर मैं कहूँ तो आप रोक नहीं सकते और मैं नहीं नहीं कहूँ तो आप मुझसे जबरदस्ती नहीं कर सकते और अगर आप जबरदस्ती कर सकते हैं तो कहिए आप कहिए कि जबरदस्ती कहना होगा मनिवर मान्ने वर मान्ने वर संविधान से चलेगा यहीं तो हम भी चाहते हैं यही हम चाहते हैं अगर संविधान में कहीं किसी मख़भी किताब का कोई श्लोक कोई आयत पढ़ने के लिए कहा गया ओ मैं सबसे पहला ویکंति हूँगा जो इस हुकम पर नक्बस तक करूंगा मानो सम्विधान को मैं भी यही कह रहा हूँ हमें सम्विधान को मानना चाहिए और जो लोग सम्विधान को नहीं मानेंगे वो देश के साथ अच्छा नहीं करेंगे क्योंकि ये देश बहरहाल सबका है पूरा जिसम हातों से बना हुआ नहीं है पूरा जिसम पैरों से बना हुआ नहीं है शरीर का एक हिस्सा खत्म कर दिया जाए इनसान इनसान नहीं रह जाएगा हिंदुस्तान एक बहुतरीन इनसान है इसे बहुतरीन इनसान बना रहने दिया जाना चाहिए ये कहना चाहता हूं मानने वर परदान मंत्री जी को बारती जन्ता फार्टी को दूसी सरकार बनाने के लिए बहुत मुबारक बाद लेकिन ये याद रहे कि जिम्मेदारियों का बहुत बोच है उनके कंदों पर जो कहा जाए वो किया जाए किसी को गलत नाम से मैं एक छोटा सा वेक्ती भैसे भी पालता हूं परदान मंत्री जी को जन्सभा में मेरी भैसो का ख्याल रहा मेरा ख्याल नहीं रहा मानने वर चार चार साल के मासूम बच्चों को जिला धिकारी औरेडियम स्कूल के अंदर कान पकल कर उठा ले यही है कानून का राज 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 यह तीन तलाख की बात नहीं कर रहा हूं मैं शिक्षा के अधिकार की बात कर रहा हूं एक दर्वाजा जो सरकार के पैसे से बनाओ जिसे सरकारी संसाने बनाया हो मुईशी प्रेम चंद की जबान थी अर्दू अर्दू मुसल्मानों की जबान नहीं है मुसल्मानों की जबान है अर्भी उनके कुरान की जबान है अर्भी अर्दू मसल्मानों की जबान नहीं हिंदुस्तानियों के जबान है इंकलार सिंदाबात की जबान है इस जबान के साथ तास्व अर्दू गेट बना हुआ है तोड़ दिया जाएगा सरकार से बना हुआ सरकार के पैसे से और सरकार की संसा से बनाया हुआ दर्वादा गिरा दिया जाएगा गिरा दिया जाएगा मानने वर कैसे कानून कराच चलेगा मासूमों को कान से पक्षा कर उठा दिया जाएगा मानने वर कैसे आप शिक्षा देंगे आप उत्त प्रदेश में कारडिनस लाने की तैयारी हो रही है मुझे कोई परेशानी नहीं है उससे क्योंकि मेरा गरेबान साफ है मेरा दिल साफ है मेरा दामान साफ है लेकिन मैं जानना चाहता हूं मानने वर सम्वेधानी की बात देता है हम शिक्षा देंगे हम रोजगार देंगे कितना रोजगार दिया कितना साफ पर ख्याल रखा हमने बहुत आसान है ये कह देना कि इतना पैसा खर्च कर दिया गया लेकिन ये बताना पड़ेगा सदन को नेसा सदन को ये बताना पड़ेगा गोरकपुर में बच्चे क्यों मर गए इलाज क्यों नहीं हो सका मुख्यमंत्री के छेतर में क्यों इतनी मौते हो गई बिहार में इतनी मौते क्यों हो गई मान्यवर मान्यवर जब तक ये जहनियत नहीं बदलेगी मेरे जैसे लोगों का सर्वाईवल बड़ा नमूंकिन हो जाएगा लेकिन मैं क्यूंके चुना हुआ वेक्ती हूं मानने वर और इसलिए भी मैं बहुत अहमियत के साथ इस बात को कह रहा हूं कि एक कमिशन बिठाएं आप लोग तंत्र के इस परफर जो हुआ है मेरे यहां पंधरा दिन तक बराबर रेड़िस्टेशन ने जो नंगा नाच किया है मारा है लोगों को बहुत एक वर्क के लोगों को रामपु शेहर के अंदर सौार के अंदर टाड़ा के अंदर दढ़याल के अंदर आप बिठाएं के मिशन हमारा भी रोल देखें जिला अधिकारी का रोल भी देखें शोकिया मारा है लोगों को दर्वाजे तोड़कर घुसे हैं लोगों के अंदर सततर हजार रेड़ कार्ट दिये हैं पुलिस ने दर्वाजे के अंदर घुसकर सततर हजार परिवारों से ये कहा के वोट डालने के लिए नहीं निकलोगे जहां सततर हजार परिवार वोट डालने के लिए नहीं निकलेंगे लोग तंतर कहां बाकी रह जाएगा कैसे अगर ये जूट है मानने वर ये भी नोट किया जाए कमिशन का हिस्सा माना जाई से अगर 77,000 परिवारों को रेड़ कार्ड देकर वोट डालने से वंचितना किया गया हो तो जो सजा ये सजन चाहे तै कर ले मानिवर इसलिए मैं कह रहा हूँ आप से कि लोग तंतर का बचना जरूरी है और लोग तंतर आवाजों से नहीं बचेगा मानिवर लोग तंतर तब बचेगा जब फांसी की तक्तों पर चलने से पहले शहीद भगत सिंग का वज़न लिया जाएगा तो पांच पांच पांड वज़न बढ़ चुका होगा इस से थाबित होता है देश की आज़ादी कैसे हुई थी आपस के रिष्टों को नहीं संभालेंगे देश खुशाल नहीं रह सकता मैं कहता हूँ ये पूरा शरीर हिंदोस्तान है मेरे शरीर के पांच वे हिस्से पर अगर फालिज लग जाएगा तो ये एक कामियाब हिंदोस्तान और से थाबित हिंदोस्तान नहीं होगा पूरी दुनिया का कोई वेक्टी से से थाबित हिंदोस्तान नहीं कहेगा एक आवाज तीन तलाख के लिए आई थी मानने वर मानने वर कोई एक तलाख मानता है माने कोई दो मानता है माने कोई तीन मानता है माने नहीं मानता है मत माने मैं ये कहता हूँ कि ये हमारा विक्तिकत मामला है इस पर कुरान जो हुक्म देता है जो कुरान फैसला करता है जो कुरान राय देता है उस राय से हट कर कोई बात फुब में ही जाएगी हर्गिस नहीं की जाएगी हर्ग्स नहीं मानने वर और मैं एक बात और भी Chapter ये जो महाओ महीलाओं के बड़े हम्दर्व बनते हैं महीलाओं की बड़ी बशारस करते हैं महीलाओं के दुछ उनके दर्द और उनकी तकलीवों के बारे में भी बताएं सब्री माला के बारे में बताएं जो आखिए सब्री माला में एक पैमाना और और मुस्रिम तलाक्शदान को करें दूसा प्राइब और मैं आद्या मिनट लूँगा आपका मुझे तो इस बात का भी अंदेशा है मानिवर मुझे इस बात का अंदेशा है कैंए ऐसा नहो देश अपने आपको शादी के बंदन सहलग कर ले मानिवर कैंए ऐसा नहो कि शादी ब्या, निकाह और मंडर से लोग दरने लगें मानिवर हमारे यहाँ शादी का लिवाज घृतं को लोग पसंद करने लगें आईए अपनी सब्वेटा को अपने संस्किर्टी को वापस बरें और अपने जिश्टों को वापस लाएं और एक अच्छे हिंदुस्तान की परिकल्ब ना करें